डेनिश रसायनज्ञ जोहान्स ब्रॉन्स्टेड तथा अंग्रेज रसायनज्ञ थॉमस एम लॉरी के द्वारा अम्ल एवं क्षारक के लिए एक व्यापक अवधारणा प्रस्तुत की गई। यहाँ पर उन्होंने बताया कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो जलीय विलयन में H प्लस आयन यानी कि प्रोटॉन देते हैं या जिनकी प्रोटॉन देने की प्रवृत्ति होती है। दूसरी ओर विलयन में जो क्षारक होते हैं वो वे पदार्थ होते हैं जिनकी प्रवृत्ति विलयन से प्रोटॉन यानी कि H प्लस आयन ग्रहण करने की होती है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो ब्रॉन्स्टेड लॉरी की अवधारणा है वह केवल H प्लस आयनों के त्यागने तथा H प्लस आयनों के विलयन से ग्रहण करने के पर आधारित थी। यहाँ पर अम्ल वे पदार्थ होंगे जो कि विलयन में H प्लस आयन देंगे, जबकि क्षारक वे पदार्थ होंगे जो विलयन से H प्लस आयन प्रोटॉन ग्रहण करेंगे। यानी कि हम कह सकते हैं कि जो अम्ल हैं वो प्रोटॉन दाता होंगे, जबकि जो क्षारक हैं वो प्रोटॉन ग्राही होंगे। यहाँ पर हम एक और उदाहरण ले सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए हमने अमोनिया का उदाहरण ले रहे हैं। जब हम अमोनिया NH3 को जल में विलय करते हैं तो यहाँ पर जो अमोनिया है NH3 वह एक प्रोटॉन ग्रहण करता है, उसकी विलयन में प्रोटॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति होती है और यह प्रोटॉन ग्रहण करके NH4 प्लस आयन बनाता है। क्योंकि हम जानते हैं अमोनिया एक उदासीन अणु है और जब इसके पास एक प्रोटॉन अतिरिक्त आ जाएगा तो इस पर एक धन आवेश आ जाएगा। दूसरी ओर इसमें उपस्थित जो जल है वह एक प्रोटॉन दाता की भांति कार्य करता है और इस तरह से यह एक प्रोटॉन दे देता है अमोनिया के अणु को और स्वयं OH माइनस यानी कि हाइड्रोक्सिल आयनों में परिवर्तित हो जाता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि अमोनिया एक प्रोटॉन ग्रहण कर रहा है जबकि जल एक प्रोटॉन त्याग कर रहा है। और ब्रॉन्स्टेड लॉरी के अनुसार चूंकि प्रोटॉन दाता या प्रोटॉन देने वाला अम्ल होता है जबकि प्रोटॉन ग्रहण करने वाला क्षारक होता है, इसलिए हम यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ पर जल अम्ल की तरह व्यवहार कर रहा है जबकि अमोनिया यहाँ पर क्षारक की भांति व्यवहार कर रहा है। इसके बाद हम एक और चीज यहाँ पर देखते हैं, जब यहाँ पर अमोनिया के प्रोटॉन ग्रहण करने के पश्चात जो स्पीसीज तैयार हो रही है इसमें एक प्रोटॉन की अधिकता हो गई है NH4 plus, यानी कि यहाँ पर एक प्रोटॉन अधिक है। अब चूँकि इसमें प्रोटॉन अधिक हो गया है, इसलिए अगली अभिक्रिया में, या हम कह लें कि जो पश्च अभिक्रिया होगी, उसमें इसकी प्रवृत्ति एक प्रोटॉन त्यागने की हो जाएगी और इस स्थिति में NH4 plus ion एक प्रोटॉन दाता की तरह व्यवहार करने लगेगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर दूसरी ओर जो OH माइनस जल के प्रोटॉन त्यागने के पश्चात जो OH माइनस आयन बना है, क्योंकि इसके पास प्रोटॉन की कमी है, इसलिए जो बैकवर्ड रिएक्शन होगी उसमें इसकी प्रवृत्ति प्रोटॉन ग्रहण करने की हो जाएगी। यह इसका मतलब यह हुआ कि अब यह एक क्षारक की भांति कार्य करने लगेगा। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अमोनिया के एक प्रोटॉन ग्रहण करने के पश्चात जो स्पीसीज तैयार हुई है वह उस अमोनिया चूंकि यहाँ पर क्षारक है तो उसका यह संयुग्मी अम्ल कहलाएगा। दूसरी ओर यहाँ पर जल जो कि अम्ल की भांति व्यवहार कर रहा था, इसके एक प्रोटॉन त्यागने के पश्चात जो स्पीसीज तैयार हुई है यानी कि OH माइनस आयन, अब उसकी प्रवृत्ति क्षारीय हो जाएगी, यानी कि उसकी प्रवृत्ति प्रोटॉन ग्रहण करने की हो जाएगी। तो इस तरह से यहाँ पर H2O चूंकि अम्ल है तो OH माइनस आयन उसका संयुग्मी क्षारक कहलाएगा। तो यहाँ पर हम पुनः कह सकते हैं कि यहाँ पर जो अमोनिया है, NH4 plus ion है, वह अमोनिया का संयुग्मी अम्ल है, जबकि OH माइनस आयन है वह जल का संयुग्मी क्षारक है। यहाँ पर हम एक बात और देखें कि यदि हम जल और OH माइनस को लें तो जल में हम देख रहे हैं H2O यानी कि यहाँ पर दो हाइड्रोजन हैं, जबकि OH माइनस में एक हाइड्रोजन है, यानी कि जल और हाइड्रोक्सिल आयन में एक प्रोटॉन का अंतर है और ये एक दूसरे, ये यहाँ पर जल अम्ल की भांति व्यवहार कर रहा है, जबकि OH माइनस एक उसके संयुग्मी क्षार की भांति कार्य कर रहा है। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि इनके जोड़े को हम कहेंगे संयुग्मी अम्ल क्षार युग्म। इस तरह से यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एक संयुग्म, एक अम्ल तथा उसके संयुग्मी क्षार, या हम कह लें कि एक क्षार तथा उसके एक संयुग्मी अम्ल के बीच केवल एक प्रोटॉन का अंतर होता है। इसी तरह से हम दूसरे तरफ देख रहे हैं कि अमोनिया जो कि यहाँ पर एक क्षारक की भांति व्यवहार कर रहा था, जब इसने एक प्रोटॉन ग्रहण कर लिया तो अब NH4 plus ion में परिवर्तित हो गया, जिसकी प्रवृत्ति अब प्रोटॉन त्यागने की है, यानी कि यहाँ पर अमोनिया क्षारक है जबकि NH4 plus उस एक अम्ल की भांति व्यवहार कर रहा है, इसलिए यह अमोनिया का संयुग्मी अम्ल कहलाएगा।
यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि अमोनिया NH3 और NH4 plus ion, ammonium ion, ये दोनों के बीच सिर्फ एक प्रोटॉन का अंतर होता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ब्रॉन्स्टेड अम्ल क्षार युग्म इसे हम कहेंगे, जिसमें कि या संयुग्मी अम्ल क्षार युग्म कहेंगे, जिसमें कि केवल एक प्रोटॉन का अंतर होता है। यहाँ पर हम एक बात और बता दें कि यदि ब्रॉन्स्टेड अम्ल प्रबल अम्ल होता है, उसका जो संयुग्मी क्षारक होता है वह दुर्बल होता है। इसी प्रकार से यदि ब्रॉन्स्टेड क्षार दुर्बल है तो उसका जो संयुग्मी अम्ल होगा वह प्रबल अम्ल होगा। इसी तरह से यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो संयुग्मी अम्ल है, यदि हम संयुग्मी अम्ल और संयुग्मी क्षार की तुलना करें या यदि हमें किसी स्पीसीज के संयुग्मी अम्ल या संयुग्मी क्षार का पता लगाना है तो हम ये देख सकते हैं कि जो भी संयुग्मी अम्ल होता है उसमें स्पीसीज की तुलना में एक प्रोटॉन अधिक होता है। दूसरी ओर जो भी क्षार होता है उसमें उस स्पीसीज की तुलना में एक प्रोटॉन की कमी होती है। एक और उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर हमने लिया है HCl। HCl को जब हम जल में विलय करते हैं तो यहाँ पर अब जो जल है वह एक प्रोटॉन ग्राही की तरह व्यवहार करता है, यानी कि क्षारक की तरह व्यवहार करता है, जबकि HCl जो कि एक प्रबल अम्ल है यह प्रोटॉन दाता की तरह व्यवहार करता है। तो यहाँ पर HCl चूंकि प्रोटॉन दाता है इसलिए यह एक अम्ल है, जबकि यहाँ पर जल चूंकि एक प्रोटॉन ग्रहण कर रहा है इसलिए यह यहाँ पर क्षारक की भांति व्यवहार करेगा। अब देखते हैं कि HCl के एक प्रोटॉन त्याग देने के पश्चात जो स्पीसीज बन रही है वह है Cl minus, और Cl minus में प्रोटॉन की कमी है इसलिए अब इसकी प्रवृत्ति प्रोटॉन ग्रहण करने की होगी और प्रोटॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति होती है क्षारकों की, इसलिए HCl चूंकि अम्ल है तो Cl minus उसका संयुग्मी क्षारक होगा। इसी तरह से हम देख रहे हैं जल, जल की अभी जो प्रवृत्ति थी प्रोटॉन ग्रहण करने की थी, यानी कि यहाँ पर यह एक क्षार की भांति, क्षारक की भांति व्यवहार कर रहा था। जब इसने एक प्रोटॉन ग्रहण कर लिया, क्योंकि क्षार की प्रवृत्ति होती है प्रोटॉन ग्रहण करने की, जैसे ही इसने एक प्रोटॉन ग्रहण किया और हाइड्रोनियम आयन H3O+ में परिवर्तित हो गया। अब H3O+ इसमें प्रोटॉन की अधिकता हो गई है, यानी कि यदि हम बैकवर्ड रिएक्शन दें या पीछे की ओर यदि रिएक्शन चले तो अब यहाँ पर जो, अ, हाइड्रोनियम आयन है उसकी प्रवृत्ति प्रोटॉन त्यागने की हो जाएगी, यानी कि अब यहाँ पर या बैकवर्ड रिएक्शन में यह एक अम्ल की भांति व्यवहार करने लगेगा और इस तरह से, अ, हाइड्रोनियम आयन जल का संयुग्मी अम्ल कहलाएगा। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि पुनः हम देखें कि HCl और Cl minus जो कि एक आपस में अम्ल क्षार युग्म है, यानी कि संयुग्मी अम्ल क्षार युग्म है और इनमें सिर्फ एक प्रोटॉन का अंतर है। इसी प्रकार से H2O और H3O plus ion, इन दोनों में भी केवल एक प्रोटॉन का अंतर है। यहाँ पर हमने दो उदाहरण देखे। यहाँ पर पहले उदाहरण में हमने देखा कि जल जब अमोनिया के साथ क्रिया कर रहा है तो चूंकि यहाँ पर अमोनिया एक क्षारक है इसलिए जल उसके सामने अम्ल की भांति कार्य कर रहा है। दूसरे उदाहरण में हमने देखा कि जब जल की क्रिया HCl से होती है तो चूंकि HCl यहाँ पर प्रबल अम्ल है इसलिए प्रबल अम्ल HCl की उपस्थिति में जल क्षारक की भांति व्यवहार करता है। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि यह जो जल है वह अम्ल तथा क्षार दोनों की भांति व्यवहार कर सकता है और यह जल की एक महत्वपूर्ण विशेषता है। आइए अब हम कुछ उदाहरण लेते हैं और इसके आधार पर हम यह जानने की कोशिश करते हैं कि किसी स्पीसीज के लिए यदि संयुग्मी क्षारक है तो उसका सूत्र क्या होगा या फिर संयुग्मी अम्ल है तो उसका सूत्र क्या होगा। सबसे पहले यहाँ पर हम उदाहरण ले रहे हैं। अ, यहाँ पर हमारे पास उदाहरण है hydrogen fluoride HF, H2SO4 sulphuric अम्ल तथा HCO3 minus, ये एक आयन है। अब यहाँ पर हमें बताना है कि इनके संयुग्मी क्षारक क्या होंगे। तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया, किसी भी स्पीसीज के संयुग्मी क्षारक में उस स्पीसीज की तुलना में एक प्रोटॉन कम होता है। तो यहाँ पर हम जानते हैं कि HF यदि हमें इसका संयुग्मी क्षारक बनाना है तो हमें इसमें से एक प्रोटॉन कम करना होगा। और हम ये भी जानते हैं कि जब किसी स्पीसीज से एक प्रोटॉन कम होगा तो उस पर एक ऋणावेश आ जाएगा। तो इस तरह से HF का जो संयुग्मी क्षारक होगा वह होगा F minus. इसी तरह से दूसरा जो उदाहरण है H2SO4, इसका जब हम संयुग्मी क्षारक बनाएंगे तो इसमें से एक प्रोटॉन हटा देंगे और जैसे ही एक प्रोटॉन हटेगा तो इस पर एक नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो इसका जो संयुग्मी क्षारक होगा वो होगा H S O four minus. इसी तरह से एक और उदाहरण हमारे पास है, वह है H C O three minus. यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि इसमें एक प्रोटॉन है और जब हम इसका संयुग्मी क्षार बनाएंगे तो उसमें एक प्रोटॉन की कमी करनी होगी। तो जैसे ही हम इसमें से एक प्रोटॉन हटाते हैं, इस पर एक, चूंकि एक इसमें नेगेटिव चार्ज पहले से ही है, इसमें एक नेगेटिव चार्ज और जा, आ जाएगा और इसका सूत्र हो जाएगा सी ओ थ्री टू माइनस। तो इस तरह से हम किसी भी स्पीसीज का जब संयुग्मी क्षारक बनाएंगे तो उसमें स्पीसीज की तुलना में एक प्रोटॉन की कमी करेंगे। अब उदाहरण दूसरा हम लेते हैं जिसमें हम, अ, इनके संयुग्मी क्षारक, हमारे पास कुछ स्पीसीज हैं और इनके हमें संयुग्मी अम्ल बनाने हैं। उदाहरण के लिए हमारे पास है N H two minus, N H three तथा H C O O minus और हमें इनके संयुग्मी अम्ल बनाना है। हम जानते हैं कि किसी भी संयुग्मी अम्ल में उस स्पीसीज की तुलना में एक प्रोटॉन अधिक होता है, तो यदि हमें संयुग्मी अम्ल बनाना है तो हमें उस स्पीसीज में एक प्रोटॉन बढ़ाना होगा। उदाहरण के लिए जब पहला है N H two minus, N H two minus इसमें, अ, एक नेगेटिव चार्ज है और हम यदि इसमें एक प्रोटॉन बढ़ाते हैं तो इसमें क्योंकि H plus ion आएगा और इसलिए जो यहाँ पर माइनस का जो साइन दिख रहा है वो यहाँ पर हट जाएगा और हमारे पास जो सूत्र हो जाएगा वो होगा NH3, यानी कि एन एच टू माइनस का संयुग्मी अम्ल होगा एन एच थ्री। इसी प्रकार अगला उदाहरण है एन एच थ्री। अब एन एच थ्री एक उदासीन अणु है और जब हम इसमें एक प्रोटॉन बढ़ाएंगे, क्योंकि हमें इसका संयुग्मी अम्ल बनाना है, जैसे ही हम इसमें एक प्रोटॉन बढ़ाते हैं इसका सूत्र हो जाएगा एन एच फोर प्लस। तो इस तरह से एन एच थ्री का जो संयुग्मी अम्ल होगा वो होगा एन एच फोर प्लस। इसी तरह से, अ, तीसरा उदाहरण है हमारे पास H C O O minus. जब हम इसमें एक प्रोटॉन बढ़ाएंगे तो हमें जो सूत्र प्राप्त होगा वो होगा H C O O H formic acid का, और यहाँ पर जो नेगेटिव चार्ज था आयन में वह प्रोटॉन के जुड़ने की वजह से समाप्त हो गया है। तो इस तरह से हमें एक उदासीन अणु फॉर्मिक अम्ल एच, अ, या, अ, मेथेनोइक अम्ल एच सी ओ ओ एच प्राप्त होता है। तो इस तरह से हम, अ, किसी भी स्पीसीज में एक प्रोटॉन की कमी करके उसके संयुग्मी क्षार प्राप्त कर सकते हैं या किसी भी स्पीसीज में एक प्रोटॉन की वृद्धि करके एक संयुग्मी अम्ल प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर हम एक उदाहरण और लेना चाहेंगे। हम ये बता दें कि कुछ स्पीसीज ऐसी होती हैं जो, अ, संयुग्मी अम्ल और संयुग्मी क्षार दोनों रूपों में परिवर्तित हो सकती हैं। तो आइए इसका उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर हमारे पास है, जैसे कि हमने पहले ही देखा था, जल एच टू ओ। जल एक ऐसा, अ, यौगिक है, पदार्थ है जो कि, अ, अम्ल और क्षार दोनों की ही भांति कार्य कर सकता है। तो यदि H2O का हमें संयुग्मी अम्ल चाहिए तो हमें उसमें एक प्रोटॉन की वृद्धि करनी होगी। तो इस तरह से जब हम इसमें प्रोटॉन जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा S3O plus, जो कि जल का, जो कि एक उदासीन अणु है, उसका संयुग्मी अम्ल होगा। दूसरी ओर यदि हम जल का संयुग्मी क्षारक बनाते हैं तो हमें जल के अणु में से एक प्रोटॉन कम करना होगा। तो इस तरह से जल के अणु से एक प्रोटॉन कम करने पर हमें जो स्पीसीज प्राप्त होगी वो होगी OH माइनस। इसी तरह से दूसरा उदाहरण हम ले रहे हैं, यह है HCO3 minus. यदि हमें इसका संयुग्मी अम्ल बनाना है तो एक प्रोटॉन बढ़ाएंगे और हमें जो सूत्र प्राप्त होगा वो होगा H2CO3, यह संयुग्मी अम्ल होगा। दूसरी ओर यदि हमें HCO3 minus में का संयुग्मी क्षार बनाना है तो हमें उसमें से एक प्रोटॉन कम करना होगा, जिससे हमें सूत्र प्राप्त होगा वो होगा वो CO3 2 minus, जो कि इसका संयुग्मी क्षारक होगा। इसी तरह से एक स्पीसीज है H, H S O four minus. इसमें यदि हमें इसका संयुग्मी अम्ल बनाना है तो एक प्रोटॉन जोड़ेंगे और ये हमें प्राप्त होगा H two S O four. दूसरी ओर यदि हम इसका संयुग्मी क्षारक बनाना है तो एक प्रोटॉन कम करना होगा और प्रोटॉन कम करने से हमें प्राप्त होगा S O four two negative charge two minus. इसी तरह से अमोनिया, अमोनिया भी संयुग्मी अम्ल और संयुग्मी क्षार दोनों रूपों में परिवर्तित हो सकती है। अमोनिया NH3, जब हम इसका संयुग्मी अम्ल बनाएंगे तो हम इसमें एक प्रोटॉन जोड़ेंगे और ये हमें जो फार्मूला प्राप्त होगा वो होगा अमोनियम आयन, यानी कि NH4 plus ion. दूसरी ओर यदि हम अमोनिया को संयुग्मी क्षारक में परिवर्तित करना चाहते हैं तो हमें इसमें से एक प्रोटॉन कम करना होगा और इस तरह से हमें सूत्र प्राप्त होगा NH2 minus. तो इस तरह से हम देखें कि किसी भी स्पीसीज में एक प्रोटॉन बढ़ाकर हम उसका संयुग्मी अम्ल प्राप्त कर सकते हैं और एक प्रोटॉन की कमी करके हम उसका संयुग्मी क्षारक प्राप्त कर सकते हैं। तो इस तरह से अभ्यास करके हम किसी भी स्पीसीज का संयुग्मी अम्ल और संयुग्मी क्षार प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रकार हमने देखा कि ब्रॉन्स्टेड और लॉरी की जो अम्ल क्षार अवधारणा थी वो ज़्यादा व्यापक थी आर्हेनियस की अवधारणा से। यहाँ पर हमने देखा कि यहाँ पर जो ब्रॉन्स्टेड लॉरी की अवधारणा है इसमें जल में विलयन की आवश्यकता नहीं होती, जल में विलयन, जल की उपस्थिति की आवश्यकता नहीं होती है, यानी कि इसके द्वारा हम जल में अघुलनशील पदार्थों के अम्लीय और क्षारीय गुणों का भी अध्ययन कर सकते हैं। उदाहरण के लिए जैसे कि हम ले रहे हैं यहाँ पर बेंजोइक अम्ल।
C six H five O H जो कि एक कार्बनिक अम्ल है। जब इसकी क्षार के साथ क्रिया होती है तो यह C six H five O minus ion देता है, जबकि साथ में हमें प्राप्त होते हैं जल। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो कि ये कार्बनिक अम्ल है, इसके भी चूँकि यहाँ पर ये प्रोटॉन त्यागता है, इसके आधार पर हम इसकी अम्लीय गुण की माप कर सकते हैं या पहचान सकते हैं कि इसकी प्रवृत्ति अम्लीय होगी। दूसरी ओर यहाँ पर हम एक दूसरा उदाहरण ले रहे हैं C six H five N जो कि एक क्षारक है और यह क्षारक अम्ल की उपस्थिति में क्रिया करके यहाँ पर C six H five N H plus बनाता है, जो यह दर्शाता है कि यह प्रोटॉन ग्रहण कर रहा है और चूँकि प्रोटॉन ग्रहण करने की वजह से इसकी प्रवृत्ति क्षारीय होगी। इसके आधार पर हम ऐसे पदार्थों की, यानी कि जो आयन के रूप में पाए जाते हैं, उनके भी अम्लीय एवं क्षारीय गुणों की स्पष्टीकरण कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम बता दें कि ब्रॉन्स्टेड लॉरी की अवधारणा अरेनियस की अवधारणा की तुलना में काफी व्यापक तो है, लेकिन इसकी भी कुछ सीमाएँ हैं। उदाहरण के लिए ब्रॉन्स्टेड लॉरी अवधारणा के आधार पर हम किसी अप्रोटॉनिक अम्ल या क्षारकों की व्याख्या नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ब्रॉन्स्टेड लॉरी जो अवधारणा है वह प्रोटॉनों के देने या प्रोटॉनों के ग्रहण करने की प्रवृत्ति पर ही आधारित है। तो ऐसे पदार्थ जिनमें कि प्रोटॉन नहीं पाए जाते हैं, जो कि अप्रोटॉनिक होते हैं, ऐसे अम्लों की या क्षारकों की आ, के प्रवृत्ति को या इनके नेचर को हम स्पष्ट नहीं कर सकते हैं। उदाहरण के लिए यदि हम ले बी एफ थ्री, हम जानते हैं कि यह अम्ल की भांति व्यवहार करता है। इसी प्रकार से हम ले सकते हैं बी सी एल थ्री या फिर एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड, ये सभी अम्ल की भांति व्यवहार करते हैं, लेकिन चूँकि इनमें प्रोटॉन उपस्थित नहीं है, ये अप्रोटॉनिक अम्ल होते हैं, इसलिए इनके गुणों की व्याख्या हम ब्रॉन्स्टेड लॉरी सिद्धांत के आधार पर नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे धातुओं के ऑक्साइड, हम जानते हैं कि जो क्षार धातुओं के ऑक्साइड होते हैं उनकी प्रकृति क्षारीय होती है या फिर अधातुओं के ऑक्साइड होते हैं उनकी प्रवृत्ति अम्लीय प्रकृति की होती है। लेकिन चूँकि इन धातुओं के या अधातुओं के ऑक्साइड भी अप्रोटॉनिक होते हैं, अतः इनके भी अम्लीय या क्षारीय गुणों की व्याख्या हम ब्रॉन्स्टेड लॉरी अवधारणा के आधार पर नहीं कर सकते। उदाहरण के लिए जैसे हम ले सकते हैं कैल्शियम ऑक्साइड या सल्फर ट्राइऑक्साइड, तो चूँकि इनमें प्रोटॉन उपस्थित नहीं है, अतः इनके गुणों की व्याख्या हम ब्रॉन्स्टेड लॉरी अवधारणा के आधार पर नहीं कर सकते। इसी तरह से आ, कुछ अन्य कंपाउंड्स थे जैसे कि विलायक, जो अप्रोटॉनिक विलायक होते हैं, जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड हुआ या सी ओ सी एल टू हुआ आदि में भी इनके भी गुणों की व्याख्या या अम्लीय या क्षारीय प्रवृत्ति की व्याख्या हम ब्रॉन्स्टेड लॉरी अवधारणा के आधार पर नहीं कर सकते। तो इसी तरह से चूंकि ब्रॉन्स्टेड लॉरी अवधारणा में भी कुछ कमियां थीं, अतः हमें एक नए और ज़्यादा विकसित सिद्धांत की आवश्यकता पड़ी अम्ल और क्षार को परिभाषित करने के लिए, जो कि ब्रॉन्स्टेड लॉरी की जो सिद्धांत है उसमें उपस्थित कमियों को दूर कर सके।